जय हिंद। जिस तरीके से कल आंदोलन 2.0 की शुरुआत हुई, धीरे धीरे जैसे जैसे समय गुजरा, शाम में आखिर एक नतीजा आया। अपर मुख्य सचिव संजय कुमार जी से मुलाकातें हुई। पाँच अभ्यर्थी ने उनसे जब मुलाकातें की और सारी बातों को उनके सामने रखा तो उन्होंने स्पष्ट तौर पे कहा कि सभी को नियोजन नहीं, नियुक्ति अगस्त के पहले या उसके आगे वाले महीने में पहले सप्ताह में ही आपको मिल जाएगी नियुक्ति पत्र। तो क्या अगस्त में फर्स्ट या लास्ट तक नियुक्ति पत्र मिल जाएगी? उनका कहना एक गोल मटोल और आश्वासन नहीं। जब उनसे लिखित मांग की गई तो लिखित मांग नहीं दी। इसका मतलब है कि यह केवल और केवल इस आंदोलन को दबाने का तरीका है और अभ्यर्थियों को से गोल मटोल बात करने का, क्योंकि वे अभी बहाली के मूड में है या नहीं वे तो वही जाने, लेकिन अभी छठे चरण का जिस प्रकार से बहाली चल रहा है और जिसमें जिस प्रकार की धांधली का आरोप लगाया जा रहा है, एक एक अभ्यर्थी पचास हज़ार से ऊपर खर्च करके सारे नियोजन इकाइयों में आवेदन दिए, लेकिन जब काउंसलिंग की शुरुआत हुई तो कहीं एक ही जगह जा सकते हैं, यानी उतने पैसे खर्च करने के बाद भी और जहाँ पहुँचते हैं वहाँ उनको हाई मार्क्स वाले का हो जाता है और उनका नहीं होता है। तो कितना अफसोस होता होगा कि जो महीनों भर दौड़ दौड़ के सारे नियोजन इकाई का चक्कर लगाए और जब अंत समय आया काउंसलिंग का तो उसमें उन्हें एक जगह चुनने में काफ़ी परेशानी और हुआ भी तो वहाँ पर उनका काउंसलिंग नहीं हो पाता है। उसके बाद रूम के अंदर <clears throat> कभी-कभी मेरिट लिस्ट में गड़बड़ी के कारण भी बहुत सारी चीज़ें होती है। तो इन तमाम चीज़ों को जब उनके सामने रखा गया कि 2019 से लेकर अब तक लोग अभ्यर्थी जो है परेशान हैं, बेरोजगारी का आलम बहुत बढ़ चुका है, कोरोना कोविड नाइन्टीन के कारण कोई <clears throat> अवसर नहीं है। तो उन्होंने कहा कि आप लोग ज़्यादा परेशान ना हो, अगस्त तक आप लोगों को नियोजन नहीं नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। लेकिन ऐसी बातें एक बार नहीं, वो कई बार कही। इस पर कहा कि अगर जब पत्रकार ने पूछा कि अगर उनका तो बात हर बार ऐसे ही आश्वासन दिया जाता है लेकिन होता कुछ नहीं, तो कहा कि अगर ऐसा नहीं होता है तो वो एक महा आंदोलन की शुरुआत करेंगे। वह महा आंदोलन जो होगा अब शिक्षा विभाग ही नहीं बल्कि नीतीश कुमार के घेराव का भी काम किया जाएगा, जिसमें नीतीश कुमार हो और विजय कुमार चौधरी शिक्षा मंत्री हो <clears throat> और अपर मुख्य सचिव संजय जी हो, सब का घेराव किया जाएगा। चाहे इसके लिए हमको जेल ही क्यों न जाना पड़े, और यानी जेल भराओ आंदोलन हम लोग चलाएंगे पूरी तरीके से। यानी अब पूरी तरीके से जो है पानी सर के ऊपर से जा रहा है, अभ्यर्थी परेशान होके आंदोलन के उतर रहे हैं। तो सरकार को इस पर अब समझनी चाहिए कि और उन्होंने यह भी कहा कि अस्सी हज़ार है तो सैंतीस हज़ार और तैंतीस हज़ार नौ सृजित है। उसके बाद 2011 वाले को भी शामिल करना है तो अब कहाँ से उतना सीट लाएँगे, ये तमाम चीज़ों पर डिस्कस हुआ। लेकिन उन्होंने स्पष्ट कहा कि S T E T seventh phase one अगस्त में होगी। तो देखते हैं क्या होता है, फिर बने रहे। जय हिंद।